देल सारी बधाई शुब कामना है उन्होंने जनता का विश्वास जीतने में वो सफल रहे क्या कारण रहे कि हम लोग का प्रदशन जाए एक तरफ भराश्णा में इतना बहतरीन रहा यहां पर किस वज़ा से हम लोगी चूकोई है मंतन का विशे है बट नमस्कार महां देवा देश्वी यादब पप्पू यादब मम्ता बन्यर जी समेथ जो हैं वो इंडिया गडबंधन के कई नेता गन जो हैं वो मौझूद रहें और हेमन जैसे ही सपत लेते हैं उसके बाद चिराग पास्वान केंद्रे मंत्री चिराग पास्वान ने भी हेमन सुरेन को बढ़ा दी है चौथी दफा सीम बनने को लेकर चिराग पास्वान क्या कुछ कह रहे हैं जारखन को लेकर क्या कुछ कह रहे हैं अपनी पार्टी जीत अपनी पार्टी लोजपा की जीत को लेकर जारखन में खासका चत्रा विधान सवा सीट को लेकर और हैमन सुरेन को किस रूप मे किस तरीके से बधाई देते हुए नजा आ रहे हैं चिराग पासपार आगे आप वीडियो में विस्तार से देखिए डेल सारी बधाई शुब कामना हैं उन्होंने जनता का विश्वास जीतने में वो सफल रहे क्या कारण रहे कि हम लोग का प्रदर्शन जाएं एक तरफ मराश्रा में इतना बहतरीन रहा यहां पर किस वज़ा से हम लोगी चूकोई है मंतन का विश्य है बढ़ा संतोश मुझे इस बात का है कि मेरे नेता मेरे पिता आदनीय रामलास पासवान जी का जो एक सपना था कि पाठी का विस्तार अलग राज्यों में भी और खास ओपे झार्कन क्योंकि एक समय में आज जब हम पाठी का पचीस मास्ताफना दिवस मना रहे हैं तो सन 2000 में जब पाठी बनी थी उसी साल झार्कन भी बना था तब से उनकी इच्छा थी कि जारकण में भी पाटी का प्रती निद्वत करने वाले विधायक हो चत्रा से हम लोगों ने इसकी शुरुआत की है तो ऐसे में मुझे खुशी इस बात की है कि मेरे नेता के सपनों को पूरा करने की दिशा में एक कदम और आगे हम लोग बढ़े हैं यह चिराजी आप कर रहे हैं इंडिये में एक जुटा की बात कर रहे हैं पहली बात तो यह उनका अपना विशे है क्योंकि वो जिन विशेव को लेकर वो यह सारा विवात खड़ा कर रहे हैं उस पार्टी के राष्टी अध्यक्ष संतोष माजी जी वो तो आज हमारे साथ ही थे बहराल बिना इस विवाद में गए हुए आज मुख्य मंत्री जी का यहां आना उप मुख्य मंत्री जी का यहां आना संतोष माजी जी का यहां आना लोग जन्शक्टी बाठी रामलास के कारियले में ये अपने में मुझे लगता है संदेश देने के लिए बहुत है और हम लोग को बार बार इस बात को प्रमानित करने की जुरुत नहीं है कुछ लोग हैं जिनको इस बात से तकलीफ जरूर होती है कि क्यों मेरे और मेरे मुझे मंतरी के बीच में रिश्टे इतने सहज हो गया क्यों एंडिये गडबंदन इतनी एक जुटता के साथ आगे चल रहा है इस बात को लेकर संभवता कुछ लोग को तकलीफ होगी वो उनकी परिशानी है बिल्कुल डेफिनेटली विवाद पैदा करना चाहते हैं जो लोग ये नहीं चाहते कि एंडिये गडबंदन एक साथ मजबूती से आगे बढ़े वो लोग इस तरीके की बाते करके विवाद को खड़ा करना चाहते है देखे जिस तरीके से पूरा एंडिये गडबंदन एक जुट होकर हर कारे को मजबूती से हम लोग आगे बढ़ाने का कारे कर रहे हैं इसी का परिणाम है ये अभी उप्चुनाओं में आपने देखा हंडे परसन स्ट्राइक रेट एंडिये गडबंदन का रहा चार सीटों पर उप्चुना हुए और चारों की चारों सीटे एंडिये के घटक दलों ने जीतने का काम किया इसके पीछे का कारण ही यही है कि जिस तरीके से एंडिये का हरे घटक दल एक दूसरे के साथ हाथ से हाथ मिला कर मजबूती से आगे बढ़ने का कारे कर रहा है आज ये मेरी पार्टी का स्थापना दिवस्ता पर उसके बावजूज जिस तरीके से भारतिय जन्ता पार्टी का जिक्रे करें प्रदेश अद्यक्ष दलिब जैस्वाल जी आए समराट भाई आए उप मुख्या मंतरी समराट चौधरी जी यहाँ पर आए विबेन और उनकी पार्टी के मंतरी यहाँ पर आए जन्ता दल युनाइटेड से और हमारे एंड़े गड़बंदन के प्रदेश में नित्रत तो करता माने निये मुख्या मंतरी जी यहाँ पर आए उनके साथ उनके मंतरी मंदल के तमाम शाथी अशुक चौधरी जी, विजह चौधरी जी सब लोग यहाँ पर आए उसके बाद संतोष सुमन जी को हम लोगों ने देखा हम पार्टी से वो यहाँ पर आए तो ये अपने में दशाता है कि जनता दल युनाइटेड हो, लोग जनशक्ति पार्टी, भारतिय जनता पार्टी, हिंदुस्तानी अवाम मोचा, राश्टिय लोग मोचा, तमाम घटक दल, एक दूसरे के साथ मजबूती से आगे बढ़ने का कारे कर रहे हैं, और जो लक्षे